एक सावली से लड़की, एक बावली से लड़की, कच्ची है उम्र जिसकी, कुछ दिन से जाने किसकी, चाहत मैं खो गई है दीवानी हो गई है क्या बात है क्या जाने खौब किसका आँखों में है साभाले क्या जाने खब किसका आँखों में है सभाले कुछ सोचती है शब भर मुह पर लिहाफ डाले लिहाफ रजाई कुछ सोचती है शब भर मुह पर लिहाफ डाले घर वाले सोचते हैं जल्दी से सो गई है एक सावली से लड़की अब अगला बंद और सुनाती हूँ सुदू बुदू है उसको खुद की सुदू बुदू नहीं है घर की सुदू बुदू है उसको खुद की सुदू बुदू है उसको खुद की सुदू बुदू नहीं है घर की हर दिन बदल रही है कुरती नए कलर की हर दिन बदल रही है कुरती नए कलर की बेरंग ओडनी भी रंगीन हो गई है एक बाबुली सी लड़की ऐसा भी होता है खिडकी से जांकती है मां से नजर बचा कर खिडकी से जांकती है मां से नजर बचा कर बेचैन हो रही है क्यों घर की छट पे जाकर उसको कुछ नहीं मालो बेचैन हो रही है क्यों घर की छत पे जाकर क्या ढूंडती है जाने क्या चीजो खो गई है एक सावली से लड़की एक बावली से लड़की इतना अच्छा सुनना है तो ऐसा लगता है कलेजा निकाल के रखतू देखिए मेरा कलेजा निकल ला और आप करें वाह एक बंद और सुनाती हूँ ऐसा होता है यह जिन्दगी मैंने भी जी आपने भी जी जी कर उठी है यह क्या सुना ली थी एक सावली से लड़की एक बावली से लड़की वो ध्यान ही न देगी क्या कह रही है टीचर वो ध्यान ही न देगी क्या कह रही है टीचर एक नाम कौपियों पर लिखती रहेगी दिन भर एक नाम कोपियों पर लिखती रहेगी दिन भर कुछ भी ना पढ़ सकेगी इसकूल तो गई है एक सावली से लड़की एक बावली से लड़की अब यह गजल यह नजम का आखिर बाद आप सबको समर पर अंजम को ठेर सारी दौाओं देना बिदा कर देना नानी से अब कहानी सुनती कभी नहीं है नानी से अब कहानी लड़कों को दध्याल पसंद होता है लड़कीयों को नध्याल नानी से अब कहानी सुनती कभी नहीं है गुरियों से तितलियों से अब दो सुती नहीं है नासुक कली भी अंजुं गुलनार हो गई है दोनों हाथ उठा के जरा सा मुझे दोनार से एक सावुली से लड़की वाँ जुन्दा कर दिया भी अंजुं जी वाँ वाँ एक बावुली से लड़की वाँ